पलामु जी लेके नावा जयपुर्थाना छेतर अंतरगत कस्वा खाड में गांजा की बिक्री करने वाले लोगों को पलामु पुलिस ने गिरफतार किया है अनुमंडल पुलिस पतादिकारी सुर्जीत कुमार ने प्रेस्वार्ता करिस्पी जानकारी दी दरसल पलामु पुलिस कप्तान चंदन सिन्हा को गुप सुचना मिली थी कि नावा जयपुर्थाना छेतर के कस्वा खाड में दीप नरायन महतो के घर अवाय दरूप से गांजा की खरीद बिक्री की जा रही है तुछना पर तकाल पलामोपुल इसके द्वार गठट टीम ने जाकर शापेमारी की इस शापेमारी में पलामोपुल इसको करीब तेन किलो गांजा जैसा ही नसीला पदार्थ बरामद हुआ है नावाजय पूर थाने में मामले की प्रात्मी की दर्ज हुई है वहीं इस पूरे छापेमारी के दौरान पलामु पुलिस ने दीपनारायन महतो को गिरफ़तार कर लिया है मौके पर तरहसी थाना छेतर के देलहा निवासी नवीन कुमार महता और मुकेस भुईया को भी पलामु पुलिस ने गिरफ़तार किया है एक एचेफ डिलक्स मोटरसाइकल भी पलामू पुलिस ने जब की है जिसके डिक्की में काला प्लास्टिक में करीब 400 ग्राम गांजा जैसा ही पदार्थ रखा हुआ था बाइक नवीन कुमार मेहता के नाम पर ही रेजिस्टर्ड है पलामू पुलिस दीपनारायन महतों के बाइसाब दो किलो आलू दीजेगा तो अच्छा चीज़ बच्चों के लिए इसकूल तलास रहे है अरे हाँ एडमिशन नहीं हो रही है अरे जब ग्रीन वैली इंटरनेशनल स्कूल है इधर तो आप टेंशन क्यों लेते हैं उधर जी हाँ ग्रीन वैली इंटरनेशनल स्क जो गड़ता है आपके बच्चों का भविश्य एक परवरी 2023 से नए सत्र के लिए एडमिशन प्रारंब अधीक जानकारी के लिए संपर्क करें 62009107000 पर